Hello students, welcome back. आज से हम स्टार्ट करने वाले हैं computer science paper 2 का हमारा लास्ट यानी फिफ्थ चैप्टर, जिसका नाम है Networking Technology. सबसे पहले हम Marks Distribution हम डिस्कस कर लेते हैं। ये चैप्टर है टोटल 18 मार्क्स का, ऑफ कोर्स आउट ऑफ 94 मार्क्स, जहाँ पे एक्स्ट्रा क्वेश्चंस वगैरह सब कुछ इंक्लूड है, और पेपर रहता है हमारा 50 मार्क्स का। तो अगर हम एक ही चैप्टर करके जाते हैं ये फिफ्थ वाला, तो हम कितना स्कोर कर पाएंगे वो डिस्कस करते हैं। इस चैप्टर के ऊपर गाइज एक एमसीक्यू आता ही है, उसमें 1 मार्क एंगेज होता है। 3 मार्क्स वाले 3 क्वेश्चंस आते हैं और उसमें एंगेज हो जाते हैं हमारे 9 मार्क्स, और 2 क्वेश्चन आने के चांसेस होते हैं 4 मार्क्स वाले और उसमें एंगेज हो जाते हैं 8 मार्क्स। तो अगर आप टोटल करते हैं तो वैसे तो टोटल 18 आती हैं, बट गाइज ऐसा ज़रूरी नहीं है एग्जाम में कि जितना वेटेज है उतने मार्क्स से क्वेश्चन पूछे जाए, कभी प्लस माइनस वगैरह क्वेश्चन होते हैं। फिर भी गाइज अगर आप ये अकेला चैप्टर करके जाते हैं तो चांसेस हैं कि आप 14 मार्क्स स्कोर कर पाओ इस चैप्टर के ऊपर। अब हमारे सिलेबस में टोटल 5 चैप्टर हैं, 4 चैप्टर हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं गाइज, और उनमें भी तो क्वेश्चंस निकल के आते हैं ना 3 मार्क्स और 4 मार्क्स वाले, तो उन्हीं के क्वेश्चंस के अगेंस्ट गाइज इस चैप्टर के क्वेश्चंस वगैरह आने के चांसेस हैं। यानी अल्टीमेटली हर चैप्टर में से आपको एक्स्ट्रा क्वेश्चन वगैरह मिलने के चांसेस होते हैं, तो वो बात थोड़ी सी आपको ध्यान में रख के पढ़ाई वगैरह करनी है। तो बढ़ते गाइज हमारे आज के फर्स्ट टॉपिक की तरफ, और टॉपिक का नाम है Networking. वैसे हमारे चैप्टर का नाम ही Networking Technology है, और इसी के ऊपर फर्स्ट क्वेश्चन निकल के आता है what is Networking या what is computer network करके एक मार्क के लिए डेफिनेशन पूछी जाती है। तो गाइज क्यों ना सबसे पहले थोड़े से एग्जाम्पल वगैरह देख लिया जाए कि Networking कंसेप्ट होता क्या है और क्या हम डे टू डे लाइफ में Networking का यूज़ करते हैं। मुझे लगता है करते हैं, और आपको थोड़ी देर पता चल ही जाएगा कि हम इसे कैसे यूज़ करते हैं। गाइज हमारे पास एक लैपटॉप है और एक हमारे पास एक मोबाइल है। अगर मुझे इस मोबाइल का डेटा इस लैपटॉप में कॉपी करना हो या इस लैपटॉप का डेटा इस मोबाइल में अगर मुझे कॉपी करना हो, तो अगर मैं आपको सॉल्यूशन पूछूं कैसे करें, तो आपका जवाब क्या रहेगा? तो आपका जवाब ये रह सकता है ना गाइस कि इसे हम किसी डेटा केबल से जोड़ दिया जाए, है ना, डेटा केबल का एक एंड यहाँ पे जोड़ा जाए और दूसरा एंड यहाँ पे जोड़ा जाए, और अगर ये मोबाइल वहाँ पे शो होता है तो हम वहाँ का डेटा कॉपी वगैरह आराम से कर सकते हैं। तो गाइस ये जो हमारा, हमारा जो सॉल्यूशन है ना, ये एक प्रकार की Networking ही है। तो Networking का फायदा क्या होता है, डेटा हम शेयर कर सकते हैं और कोई सर्विसेज भी हम शेयर कर सकते हैं। तो ज़रूरी नहीं है कि हमेशा हम डेटा केबल का यूज़ करके ही दो सिस्टम को कनेक्ट करें। समटाइम्स वायरलेस टेक्नोलॉजीज का भी हम यूज़ करते हैं, जैसे कि ब्लूटूथ हो गया, वाईफाई हो गया, हमने सब बहुत बार किया होगा गाइस, हमने डेटा शेयरिंग के लिए इसका यूज़ वगैरह किया होगा। वैसे गाइस मेरे पास एक प्रिंटर है और मुझे अब प्रिंट आउट निकालनी है, इसी लैपटॉप के अंदर जो डॉक्यूमेंट है उनकी मुझे प्रिंट आउट निकालनी है, तो अगेन गाइज आप केबल का यूज़ करते हैं। तो ये जो केबल मैं यूज़ कर रहा हूँ इसे ही बोलते हैं Transmission मीडियम। Transmission मीडियम से होता क्या है, ये जो डेटा है, जो सर्विसेज है, वही यहाँ पे ट्रांसमिट होती है।
और हमेशा ज़रूरी नहीं है कि केबल ही हो, जैसे मैंने अर्लियर आपसे कहा है, समटाइम्स वायरलेस टेक्नोलॉजीज का भी हम यूज़ करते हैं। तो गाइज ये जो चीज़ें मैंने आपको यहाँ पे डिस्कस करके बताई है यही Networking है। Networking का मतलब होता है इंटरकनेक्टेड सिस्टम, यानी वो कंप्यूटर हो सकती है, मोबाइल हो सकता है या कोई अदर सर्विसेज हो सकती है जो एक दूसरे से कनेक्टेड है, ताकि हम उसे शेयर कर सके और उस, और उनका हम फायदा वगैरह उठा सके। वैसे गाइज अगर मेरे पास एक राउटर है तो उस राउटर से मैं जितने चाहिए उतने डिवाइसेस कनेक्ट कर सकता हूँ, जितनी उसकी लिमिट होंगी उतनी। तो हम इससे कर क्या रहे हैं, हम इंटरनेट शेयर कर रहे हैं ना, एक राउटर है और वहां से हम इतने सारे डिवाइसेस कनेक्ट कर रहे हैं, वायरलेस टेक्नोलॉजी का यूज कर रहे हैं यहाँ पे, तो ये भी एक प्रकार की Networking है। वैसे ही गाइज अगर सर्वर और क्लाइंट वाला सिस्टम है, सर्वर में पूरा डेटा सर्विसेज वगैरह यहाँ पे इंस्टॉल करके हैं और क्लाइंट उस सर्विसेज का क्या करता है, यूज करता है, तो ये भी एक प्रकार की Networking है। अगर मैं ये प्रिंटर गाइज इस सर्वर के साथ जोड़ दूं तो प्रिंटर एक सर्विस हो गई हमारी, और ये पूरे क्लाइंट इस प्रिंटर वाले सर्विसेज को भी क्या कर सकता है, यूज कर सकते हैं। तो गाइज यही हमारी Networking है। जब हम बहुत सारे कंप्यूटर्स और उससे रिलेटेड सिस्टम कनेक्ट कर देते हैं एक दूसरे के साथ केबल का यूज करके या फिर वायरलेस टेक्नोलॉजी का यूज करके, तो उसी को बोलते हैं Networking. और इसका एडवांटेजेस ये है गाइज कि हम डेटा और रिसोर्सेज क्या कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं। हम डे टू डे लाइफ में इसका यूज करते ही हैं। जैसे गाइज ये जो वीडियो आप देख रहे हैं वो भी एक प्रकार की Networking का यूज करके आप देख रहे हैं। यूट्यूब का सर्वर है, वहां पे ये वीडियो अपलोड है और वहां से डेटा आपके लैपटॉप, मोबाइल या कंप्यूटर की तरफ आ रहा है, मतलब आप इंटरनेट से कनेक्ट है ना गाइज, वो भी एक प्रकार की Networking ही है। तो I hope so आपको एक कंसेप्ट समझ में आ गया होगा कि Networking वगैरह कंसेप्ट क्या है। तो इसे हम डिटेल में स्टडी करते हैं और बढ़ते हैं हमारे फर्स्ट पॉइंट की तरफ। फर्स्ट पॉइंट है networking is the concept of sharing resources and services. मेरे ख्याल से आपको आइडिया समझ ही गई होंगी कि रिसोर्सेज क्या और सर्विसेज वगैरह कौन सी चीजें होती हैं जिनको हम शेयर्ड वगैरह करते हैं, और उसी कंसेप्ट को गाइस Networking कहते हैं। बट एक्चुअल डेफिनेशन है, a network of computers is a group of interconnected system sharing resources and interacting using the shared communication link, है ना गाइस। इंटरकनेक्टेड सिस्टम के ग्रुप को ही कहा जाता है गाइस कंप्यूटर नेटवर्क। अब उसका यूज क्या होता है, उससे होता क्या है, उससे हम कोई भी रिसोर्सेस वगैरह शेयर कर सकते हैं। बट गाइस वो एक दूसरे से कम्युनिकेट कैसे करते हैं, by using shared communication link, यानी वायर गाइस या फिर वायरलेस टेक्नोलॉजी का यूज करके हम एक दूसरे से उन्हें कनेक्ट करते हैं ताकि हम रिसोर्सेज और डेटा क्या कर सके, शेयर कर सके। तो गाइस यही डेफिनेशन आपको वन मार्क के लिए लिखनी है और साथ में कुछ पॉइंट भी लिखते हैं, then आपका हाफ भी मार्क डिडक्ट नहीं होगा। नेक्स्ट पॉइंट है, a network is a set of interconnected system, the shared resources can be, वो क्या क्या हो सकता है गाइस, वो डेटा हो सकता है, images, audio file, video file, कुछ भी चीजें हो सकती हैं, प्रिंटर हो सकता है जैसे हम थोड़ी देर पहले डिस्कस किया है, फैक्स हो सकता है, मॉडेम हो सकता है, और a service such as database और ईमेल सिस्टम, इनमें से कुछ भी गाइस एज ए रिसोर्सेज करके हम उन्हें शेयर कर सकते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है guys, the individual system must be connected through a pathway and this pathway is called as a transmission medium. जो भी कंप्यूटर से रिलेटेड सिस्टम है या कंप्यूटर इटसेल्फ है गाइस, वो एक दूसरे से किसी ना किसी पाथवे से जुड़ के रहना चाहिए और उसी को बोलते हैं guys transmission medium. Transmission medium के दो टाइप होते हैं, या तो ये ट्रांसमिशन मीडियम एक वायर हो सकती है, सिंपल सी डेटा केबल हो सकती है, या कोई वायरलेस टेक्नोलॉजी हो सकती है, ब्लूटूथ या वाईफाई जैसी वाली, उन्हीं को बोलते हैं ट्रांसमिशन मीडियम। तो ट्रांसमिशन मीडियम का काम क्या होता है? It is use to transmit the resources और सर्विस बिटवीन द कंप्यूटर। इनका काम ही होता है गाइस डेटा ट्रांसमिट करना या कोई सर्विस ट्रांसमिट करना। अब ट्रांसमिशन मीडियम को गाइस आप कंपेयर कर सकते हैं हमारे रोड से, है ना। रोड का काम क्या होता है गाइस, एक प्लेस से दूसरे प्लेस पे जाने का वो पाथवे होता है ना। हमारे कंट्री में इतने सारे सिटीज हैं, हर सिटी एक दूसरे सिटी के साथ गाइस रोड से कनेक्टेड है। बाय रोड हो सकता है गाइस, बाय रेलवे रूट हो सकती है और एरियल टेक्नोलॉजी का यूज करके भी हम ट्रैवल कर सकते हैं, बट हम थोड़ा सा रोड के ऊपर फोकस करते हैं। अब रोड का काम होता है गाइस एक सिटी को दूसरे सिटी के साथ कनेक्ट करना। अब इस रोड का गाइस यूज क्या होता है, ट्रांसपोर्ट के लिए यूज होता है ना, बिल्कुल गाइस वैसे ही ट्रांसमिशन मीडियम का यूज भी ट्रांसमिट करने के लिए होता है रिसोर्सेस या डेटा। अब रही गाइस यहाँ पे बात रोड की निकली है तो रोड पे चलने के रूल्स होते हैं, हमें बहुत सारे रूल फॉलो करने पड़ते हैं। वैसे ही गाइस जब डेटा या सर्विस ट्रांसमिट होती है तो उन्हें भी बहुत सारे रूल फॉलो करने पड़ते हैं कंप्यूटर्स को, तो उन्हीं के बारे में थोड़ा डिस्कस करते हैं। All the system on the pathway must follow the set of common communication rule and these rules are called as a protocols. तो गाइस प्रोटोकॉल का मतलब ही रूल होता है। जैसे हम रियल लाइफ में कुछ रूल फॉलो करते हैं ट्रांसपोर्ट के लिए, वैसे ही कंप्यूटर में भी गाइस बहुत सारे रूल उन्हें फॉलो करना पड़ता है ताकि वो डेटा अच्छे से ट्रांसमिट हो। और गाइस ये रूल कॉमन से होते हैं ताकि वो एक स्टैंडर्ड सेट हो और उस स्टैंडर्ड से डेटा हमारा ट्रांसमिट हो। I hope so guys आपको ये इंट्रोडक्शन पार्ट और डेफिनेशन वगैरह आपको समझ गई होंगी। बढ़ते हैं नेक्स्ट टॉपिक की तरफ और टॉपिक का नाम है guys study of transmission media. Transmission media यानी ट्रांसमिशन मीडियम दो टाइप के होते हैं, हम तब से बात कर ही रहे हैं। एक होता है cable guys, simple as data cable, और दूसरी होती है वायरलेस टेक्नोलॉजी, ब्लूटूथ से लेकर वाईफाई तक। ओके, तो यहाँ पे हम जो फोकस करेंगे ना गाइस वो केबल की तरफ करेंगे। ट्रांसमिशन मीडिया यानी कोई भी केबल जो दो कंप्यूटर को जोड़ने के लिए यूज होती है ना, उनकी स्टडी करना मतलब ही स्टडी ऑफ ट्रांसमिशन मीडिया है, ऐसा आप समझो। बाद में जाके आगे हम वायरलेस टेक्नोलॉजी के बारे में भी स्टडी करेंगे। तो इसमें पहला पॉइंट लिखते हैं, transmission media make possible the transmission of electronic signal from one computer to another computer. अब जो होता है गाइस कंप्यूटर में जो डेटा स्टोर होता है वो बाइनरी फॉर्म में स्टोर होता है, डिजिटल फॉर्म में स्टोर होता है, ऐसा हमने बचपन से पढ़ते आ रहे हैं। बट जब वो ट्रांसमिट होता है गाइस वो तो इलेक्ट्रॉनिक सिग्नल में ही ट्रैवल करेगा ना। तो जो इलेक्ट्रॉनिक सिग्नल होते हैं Are binary pulses on और ऑफ। और गाइस पता है ना ऑन और ऑफ ये क्या होता है, हाई वोल्टेज और लो वोल्टेज ही होता है जो ट्रैवल करता है, कंप्यूटर से निकलता है दूसरे कंप्यूटर में जाता है, देन वो अगेन गाइस कन्वर्ट हो जाता है डिजिटल में। तो जो वायर से जाता है वो एनालॉग सिग्नल होते हैं, कंप्यूटर में आने के बाद वो डिजिटल डेटा बन जाता है, वो कोई भी फॉर्म का जो भी डेटा होगा उसमें वो ऑटोमेटिकली कन्वर्ट हो जाता है। तो यही बेसिक काम होता है गाइस वायर का कि एक कंप्यूटर का डेटा यानी अल्टीमेटली इलेक्ट्रॉनिक सिग्नल ट्रांसमिट करना एक कंप्यूटर से दूसरे कंप्यूटर के अंदर। अब गाइज ये टॉपिक थोड़ा और डिटेल में है टेक्स्ट बुक में, बट उनके ऊपर क्वेश्चन आते नहीं है, तो बस हम ये दो ही पॉइंट यहाँ से स्टडी करेंगे। अगर आपको सेल्फ स्टडी करनी है तो आप कर सकते हैं, वैसे उसके ऊपर क्वेश्चन आते नहीं है, तो मैं आपको इस चैप्टर में वही टॉपिक पढ़ाऊंगा जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है और जिनके ऊपर क्वेश्चंस वगैरह आते हैं। और आई होप सो गाइज आप माइंड वगैरह नहीं करोगे। बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट टॉपिक की तरफ गाइज, और टॉपिक का नाम है Transmission media Characteristics। ये 4 मार्क का क्वेश्चन होता है गाइज और एग्जाम में बहुत बार पूछा गया है और 4 मार्क के लिए क्वेश्चन पूछा जाता है। तो Transmission media Characteristics यानी कि Transmission media यानी हमारा केबल, ओके, जिस केबल से डेटा ट्रांसमिट हो रहा है उसकी कैरेक्टरिस्टिक यानी केबल की कैरेक्टरिस्टिक हमें स्टडी करनी है और उसमें कौन-कौन से पॉइंट आते हैं वो हम देखेंगे वन बाय वन। पहले इंट्रोडक्शन देख लेते हैं। Each type of transmission media has a special characteristic that make it is suitable for a specific type of service and the characteristic are, देखो गाइस, अब देखो कौन से यूज के लिए आप केबल यूज करते हो, तो यूज के हिसाब से उसका टाइप, उसकी कैरेक्टरिस्टिक वगैरह डिसाइड होती हैं, बट हर केबल की कुछ ना कुछ कैरेक्टरिस्टिक होती हैं। तो पहली कैरेक्टरिस्टिक होती है गाइस उसकी कॉस्ट। अब फ्री में तो आपको केबल मिलेगा नहीं, उसको आपको परचेस करना पड़ेगा। तो कभी कुछ केबल गाइस बहुत चीप प्राइस में मिल जाते हैं और कभी गाइस बहुत हाई प्राइस में भी आपको परचेस करना पड़ सकता है। तो ये वन ऑफ द फैक्टर है, जब हम कोई ट्रांसमिशन मीडियम सिलेक्ट करते हैं तो उसका एक कॉस्ट फैक्टर हो सकता है। दूसरा है गाइस इंस्टॉलेशन रिक्वायरमेंट। अगर आपको गाइस मोबाइल कनेक्ट करना है आपके लैपटॉप में तो उसके लिए बेसिक स्किल की जरूरत भी नहीं पड़ती ना, आपको जस्ट डेटा केबल प्लग करना है, एक एंड आपके मोबाइल की तरफ जाना चाहिए और एक एंड आपके लैपटॉप में जाना चाहिए, दैट्स इट। तो इसे बोलते हैं इंस्टॉलेशन रिक्वायरमेंट। ये बहुत ही आसान हो गया, बट समटाइम्स गाइस जब अलग-अलग इक्विपमेंट होते हैं, आपको लैन केबल है, दो लैपटॉप को मुझे कनेक्ट करना है, तो उसके लिए तो भी तो आपको अलग-अलग केबल का यूज करना पड़ सकता है। शायद उसके लिए गाइस आपको स्किल लेबर की जरूरत पड़े या प्रोफेशनल पर्सन की जरूरत पड़े जो आपको वो कनेक्ट करके दे, ठीक है ना। तो समटाइम्स बहुत ईजिली आपका काम डन हो जाता है, समटाइम्स आपको स्किल लेबर की जरूरत वगैरह पड़ती है। नेक्स्ट पॉइंट है गाइस बैंडविड्थ, कैपेसिटी या उसे स्पीड बोलते हैं। अब हर वायर की गाइस एक लिमिट होती है डेटा ट्रांसमिट करने की कि वो कितने स्पीड में या कितने उसमें से इलेक्ट्रॉनिक सिग्नल ट्रांसमिट हो सकते हैं एट ए टाइम, उसी को बोलते हैं बैंडविड्थ, यानी गाइस अल्टीमेटली स्पीड होती है।
नेक्स्ट है गाइस वो वो है बैंड यूसेज, और इसमें दो टाइप होते हैं, एक होता है बेस बैंड और दूसरा होता है ब्रॉडबैंड। हम डिटेल में उसे थोड़ी देर में स्टडी करने ही वाले हैं। नेक्स्ट पॉइंट है एटेन्यूएशन, कि एक वायर की लिमिट होती है कि कितने लिमिट तक वो सिग्नल स्ट्रांग रहेगा, और सर्टन लेंथ क्रॉस करने के बाद जो सिग्नल होते हैं ना, जो ट्रांसमिट हो रहे हैं वायर से, वो वीक होना शुरू हो जाते हैं, तो उसे ही बोलते हैं एटेन्यूएशन, और ये भी फैक्टर मायने रखता है। और सबसे लास्ट फैक्टर है गाइस वो है इम्यूनिटी फ्रॉम इलेक्ट्रॉनिक इंटरफेरेंस। अब देखो मीडियम है, मीडियम से डेटा ट्रांसमिट हो रहा है, बट आजू बाजू में बहुत सारे वायर हो सकते हैं, दूसरे इलेक्ट्रॉनिक इक्विपमेंट हो सकते हैं, और वहां के सिग्नल भी कोई वायर कैच कर सकता है, तो उससे वो कितना इम्यून है वो भी हमें ये फैक्टर भी डिसाइड करना पड़ता है, और उसी को बोलते हैं गाइस ई एम आई, यानी कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंटरफेरेंस। जैसे गाइस अभी देखो, अब वीडियो से आवाज आ रही है, ठीक है गाइस, आप उसे सुन रहे हो, आप ईयर तक वो आवाज पहुंच रही है, बट गाइस थोड़ा सा पॉज लो तो आपको पता चलेगा कि आजू बाजू ये वीडियो की आवाज के अलावा भी आपके जो ईयर है वो आजू बाजू का नॉइज भी क्या कर रहा है पता है, कैप्चर कर रहा है, उसी को बोलते हैं गाइस इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंटरफेरेंस। ऐसा वायर के साथ भी होता है कि आजू बाजू की आवाज भी वो कैच कर लेता है, उसी को नॉइज वगैरह वगैरह बोलते हैं। So guys one by one factor हम डिस्कस करते हैं। पहला फैक्टर है हमारा cost. One major factor in purchase decision of any networking component is the cost. हम हमेशा सोचते हैं इसकी हर चीज की प्राइस कितनी होंगी। अब देखो एक दो कंप्यूटर जोड़ने हैं तो ज्यादा आपको कॉस्ट नहीं लगेंगे, बट आपको हंड्रेड ऑफ कंप्यूटर जोड़ने हैं, एक कंपनी है वहां हर कंप्यूटर को आपको एक दूसरे से इंटरकनेक्टेड करना है तो बहुत सारा केबल लगेगा ना गाइस। तो केबल की क्या प्राइस है, उसकी क्या क्वालिटी वो मायने रखती है ना, तो ये वन ऑफ द फैक्टर होता है। नेक्स्ट पॉइंट है when one tries to opt new technology it is fastest and it is a more expensive. Simple सी बात है गाइस, अगर नई टेक्नोलॉजी है और वो फास्ट डेटा ट्रांसमिट कर रही है, हम वायर की बात कर रहे हैं, अगर वो डेटा फास्ट ट्रांसमिट करती है तो ऑफ कोर्स वो महंगी रहेंगी, और हमको अगर हंड्रेड कंप्यूटर जोड़ने हैं, हमेशा महंगी वायर का ही यूज करें ऐसा जरूरी तो नहीं है। Then network designer must settle for something which is cheaper and robust. Okay, अब इतने सारे कंप्यूटर जोड़ने हैं, महंगी वायर तो हम लगा नहीं सकते हैं, तो क्यों ना थोड़ी सस्ती वायर और रोबस्ट यानी गाइस जो टिकाऊ है, यानी कि वो जल्दी से खराब भी ना हो, उसके बारे में उसको सोचना वगैरह पड़ता है। तो ये हमारा कॉस्ट फैक्टर है गाइस। जब हमें Networking में कंप्यूटर जोड़ने पड़ते हैं तो कॉस्ट का हमें ध्यान रखना पड़ता है। बढ़ते हैं नेक्स्ट फैक्टर की तरफ, और फैक्टर का नाम है इंस्टॉलेशन रिक्वायरमेंट। अर्लियर जैसे मैंने आपको कहा, समटाइम्स आप केबल बहुत आसानी से जोड़ सकते हैं, जैसे हमारे नॉर्मल केबल होते हैं, बट समटाइम्स गाइज ऐसी भी केबल होते हैं जिसे आप नॉर्मल तरीके से नहीं जोड़ सकते। उसके लिए आपको स्किल लेबर या फिर गाइज प्रोफेशनल इंजीनियर का आपको वेट करना पड़ता है। जैसे कि बहुत बार गाइज देखो हम नई चीजें खरीदते हैं, जैसे कि हमने टीवी वगैरह खरीदा है, उसके साथ भी तो बहुत सारे केबल वगैरह जुड़ के आते हैं ना गाइज। जैसे हमने गाइज कुछ डिश कनेक्शन वगैरह खरीदा है, उसके लिए स्किल लेबर की जरूरत पड़ती है ना कि हम खुद कर पाएंगे कि नहीं, उसके लिए कनेक्टर होता है, वायर के बारे में देखना पड़ता है, इंस्टॉलेशन वगैरह देखना पड़ता है and so on guys. Okay, हमेशा काम आपका इजीली डन होगा ऐसा जरूरी नहीं है। Some transmission media require skill labour to install. This increase the cost of the network and it may cause the certain delay, है ना। कभी-कभी टेक्नोलॉजी हमारे घर पे पहुंच जाती है नई वाली, बट आपको प्रोफेशनल पर्सन का वेट करना पड़ता है जब तक कि वो उसे वो अच्छे से सेटअप वगैरह नहीं लगा लेता है। कभी-कभी गाइस उस प्रोफेशनल को आपको पैसे भी देने पड़ते हैं और समटाइम्स थोड़ा डिले भी हो जाता है। मेरे ख्याल से इसके बारे में आप अच्छे से अवेयर हैं। नेक्स्ट पॉइंट है before installation we need to prepare the actual physical layout of a network, है ना। डायरेक्ट भी हम Networking नहीं कर सकते गाइस, सबसे पहले हमको डिसाइड करना पड़ता है कहाँ पे कंप्यूटर रखने हैं, फिर कहाँ से वायर आएंगी एंड सो ऑन गाइस, ये भी आपको सोचना पड़ता है। उसी को फिजिकल लेआउट ऑफ नेटवर्क बोलते हैं। आप इस कंपेयर कर सकते हैं गाइस टीवी से, है ना। आपने नई टीवी परचेस की है बट उसे लगानी कहाँ पे है, कहाँ से वायर आएंगे, कहाँ से डिश का केबल आएगा एंड सो ऑन, वैसा हमें सोचना ही पड़ता है। नेक्स्ट फैक्टर है गाइस और उसे बोलते हैं बैंडविड्थ। मैंने इसको ऑलरेडी आपको कहा है कि बैंडविड्थ यानी कैपेसिटी या फिर उसकी स्पीड होती है। वायर से डेटा ट्रांसमिट हो रहा है तो एक पर्टिकुलर अमाउंट में डेटा ट्रांसमिट होता है, उसे ही बोलते हैं capacity. Bandwidth is a measure of the capacity of medium to transmit data, यानी इलेक्ट्रॉनिक सिग्नल कितने ट्रांसमिट हो सकते हैं, उसकी क्या कैपेसिटी है, उसी को बोलते हैं bandwidth. Data transmission rate are bits that can be transmitted per second, उसे मेजर किया जाता है गाइड बिट्स में। आपको इसके एग्जाम्पल वगैरह भी अच्छे से पता है, जैसे कि the an ethernet LAN can transmit 10 millions bits per second and has a bandwidth of the 10 megabits per second, यानी Mbps। आपने ये वर्ड सुना होगा ना गाइस, Mbps, Kbps, ये हमारी बिट्स ही होती हैं जो ट्रांसमिट होती हैं। अब ये बिट्स यानी गाइस हमारे इलेक्ट्रॉनिक सिग्नल ही हैं, तो जो एक वायर से कितने एक सेकंड में कितने बिट ट्रांसमिट हो सकती हैं वही गाइस उसकी कैपेसिटी होती है। तो हर वायर की स्पीड सेम रहे ऐसा जरूरी नहीं गाइस, बस इतना ध्यान में रखना जिसकी स्पीड ज्यादा है वो वायर भी हमारी महंगी होंगी। नेक्स्ट पॉइंट है bandwidth of the cable also depend on the length of the cable. Cable के लेंथ के ऊपर भी उसकी स्पीड, उसकी कैपेसिटी डिपेंड करती है। A short cable can have a greater bandwidth than the long cable. Obvious सी बात है, छोटा केबल होगा तो जल्दी डेटा ट्रांसमिट होगा और ज्यादा लेंथ होगी इस केबल की तो डेटा ट्रांसमिट में गाइस डिले होगा, और बहुत ही लेंथ ज्यादा होंगी गाइस तो फिर सिग्नल भी वीक वगैरह हो सकते हैं। तो उसी के बारे में हमें स्टडी करनी है। This is why the cable design specify maximum length for the cable run, है ना। पर्टिकुलर लेंथ का ही केबल हो सकता है गाइस, उससे ज्यादा लेंथ होंगी तो हमारे सिग्नल वगैरह जो ट्रांसमिट हो रहे हैं वो वीक होना शुरू हो जाते हैं। Beyond this limit the highest frequency signal can deteriorates and error occurs in a data signal. बराबर प्रॉपर तरीके से गाइस वो डेटा जाएगा नहीं, पहुंचेगा नहीं और नॉइज क्रिएट वगैरह हो जाएंगे। तो गाइस ऐसा होता है बैंडविड्थ। अगर क्वेश्चन आता है एग्जाम में तो ऐसे पॉइंट आपको लिखने आने चाहिए, जितने ज्यादा पॉइंट लिखते हैं उतनी अच्छी बात रहेंगी। बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट फैक्टर की तरफ, और फैक्टर का नाम है गाइस बैंड यूसेज। और इसमें दो टाइप के बैंड यूसेज होते हैं गाइस, एक होता है बेस बैंड और दूसरा होता है ब्रॉड बैंड। आपने वर्ड सुना होगा ब्रॉड बैंड कभी ना कभी, वैसे गाइस बेस बैंड भी होता है। अब देखो इसे हम कंपेयर करते हैं गाइज रोड से। आपने रोड तो देखे ही होंगे, तो रोड होते हैं गाइज सिंगल लेन रोड होता है, डबल लेन होता है और फोर लेन होता है। सिंगल लेन रोड में क्या होता है पता है गाइज, एक ही रोड होता है और एट ए टाइम वहां से एक ही व्हीकल जा सकती है, है ना, that is a single lane. तो सिंगल लेन को ही हम बोलते हैं गाइज बेस बैंड। ओके, अब ब्रॉडबैंड मतलब गाइस डबल लेन या फिर गाइस फोर लेन। आपको पता है एक ही रास्ता होता है, वन डायरेक्शन में जाता है, but at a time two vehicles, four vehicles एक साथ जा सकती है ना, वैसा ही गाइस हमारे ब्रॉडबैंड में होता है। अब एक वायर है तो वायर का भी टाइप होता है। बेस बैंड यानी उसमें बस एक ही सिग्नल जाएगा, जितनी उसकी कैपेसिटी है एक ही सिग्नल के लिए वो डिवोटेड रहेंगे। बट ब्रॉडबैंड में गाइस एक ही वायर में बहुत सारी फ्रिक्वेंसीज एक साथ ट्रैवल कर सकती है, बस आपको उसे मॉडुलेट करना पड़ेगा कि आपको कौन से फ्रिक्वेंसी को कैप्चर करना है। दैट्स इट गाइस, ऐसा होता है हमारा ब्रॉडबैंड। उसी के बारे में हम स्टडी करते हैं। There are two transmission mode, base band and broadband transmission. Base band devotes the entire capacity of the medium to one communication channel, यानी कि एक ही फ्रीक्वेंसी का डेटा गाइस वहां पे ट्रांसमिट होगा और कोई डेटा वगैरह वहां पे ट्रांसमिट नहीं होगा। Broadband enables two or more communication channel to share the bandwidth of the communication medium. एक ही रास्ता है बट उसके guys double lane, triple lane या फोर लेन का रास्ता है, तो एक ही वे से बहुत सारी गाड़ियां जा सकती है ना। बिल्कुल वैसा ही यहाँ पे हमारा यहाँ पे भी वायर में होता है, उसे बोलते हैं ब्रॉडबैंड। नेक्स्ट पॉइंट है base band is the most common mode of operation. ज्यादातर ऐसी वायर का वगैरह यूज होता है। कैसे ये काम करता है वो हम देखते हैं। मोस्ट लोकल एरिया नेटवर्क्स यानी LANs function in a base band mode. तो इसमें होता क्या है, in base band signalling can be analogue और डिजिटल। अब दो टाइप के सिग्नल्स होते गए, इलेक्ट्रिकल सिग्नल यानी एनालॉग, जीरोस और वन में अगर वो कन्वर्ट हो जाते हैं तो उसे डिजिटल बोलते हैं। सो लैन में जो वायर यूज होती गई उसमें बेस बैंड प्रॉपर्टी होती है। अब देखते हैं कि ब्रॉडबैंड प्रॉपर्टी कहाँ पे होती है। The TV cable coming from antenna or cable provider is a broadband of the cable because each signal is modulated using the separate assigned frequency. Okay guys, जब हम चैनल चेंज करते हैं तो उसका यूज करके हम कर क्या रहे गाइस, हम फ्रीक्वेंसी चेंज कर रहे हैं और उस फ्रीक्वेंसी के ऊपर अलग अलग चैनल आता है, तो दैट इज गाइस ब्रॉडबैंड। अब देखो इतने सारे चैनल है बट आ तो एक ही वायर से रहे ना, तो बस हर चैनल की एक फ्रीक्वेंसी होती है। आप रिमोट से फ्रीक्वेंसी चेंज करते हो, चैनल नंबर चेंज कर रहे हो मतलब फ्रीक्वेंसी चेंज कर रहे हो आप, और आपको अलग अलग चैनल देखने को मिलते हैं। तो उसके लिए क्या यूज होता है, the TV tuner can be use to select frequency of the channel you want to watch, है ना। आप टीवी ट्यूनर को गाइस आज के रिमोट से कंपेयर कर सकते हैं, पहले मैनुअल तरीका रहता था, आजकल रिमोट से हमारा काम वगैरह चल जाता है, तो उसी का यूज करके हम चैनल वगैरह चेंज कर सकते हैं। आई होप सो गाइस आपको बैंड यूसेज ये टॉपिक वगैरह समझ गया होगा। बढ़ते हमारे नेक्स्ट फैक्टर की तरफ। फैक्टर का नाम है एटेन्यूएशन। और देखो गाइस फर्स्ट पॉइंट क्या है, attenuation is a measure of how much a signal weakens as it travel through a medium. किसी वायर में से कितने दूर तक गए डेटा ट्रांसमिट हो सकता है जब तक कि वो वीक ना हो जाए सिग्नल, उसी को प्रॉपर्टी को बोलते हैं एटेन्यूएशन। एटेन्यूएशन ये प्रॉपर्टी हम ऑब्जर्व करती है हमारे डे टू डे लाइफ में गाइस। अगर दो पर्सन बात कर रहे हैं, अगर वो आजू बाजू है, नजदीक है, तो उनको दोनों की आवाज उनको सुनाई देंगी गाइस, इसमें कोई डाउट नहीं है। बट जैसे जैसे वो पर्सन एक दूसरे से दूर होते जाएंगे तो गाइज हमारे यहाँ पे मीडियम कौन है, एयर है ना। जितना आप एक दूसरे से दूर जाओगे और आप उतने ही फ्रीक्वेंसी से बात करोगे तो वो जो सिग्नल्स है वो वीक होते जाएंगे ना। एक पॉइंट ऐसा आएगा कि हम आप लोग बात तो करते रहोगे बट किसी को कुछ सुनाई नहीं देगा, क्योंकि गाइज लेंथ बढ़ गई ना मीडियम की, है ना, आप डिस्टेंस बढ़ गया है, लेंथ बढ़ गई है, तो आवाज़ ट्रैवल नहीं होंगी। तो ऐसा हमारे वायर के साथ ही होता है। ऐसा नहीं हो सकता है कि बस वायर जोड़ दिया और डेटा कम्युनिकेशन होना चालू हो गया है। हर वायर की एक लिमिट होती है और पर्टिकुलर लिमिट तक ही डेटा ट्रांसमिट हो सकता है, उसी को बोलते हैं एटेन्यूएशन। नेक्स्ट पॉइंट है attenuation decide the cable length. When signal strength falls down certain limits, then the receiving station noise may appear, है ना। जो एक्चुअल डेटा है वो ट्रैवल करने के बजाय कुछ और ही नॉइज, नॉइज मतलब गाइज आजू बाजू से जो इलेक्ट्रॉनिक सिग्नल आ रहे हैं उसे वो कैच करता है और ट्रांसमिट करने लगता है। मैंने इसके पहले ही बताया, वीडियो को पॉज करो गाइज, आपको आजू बाजू की आवाज सुनाई देना शुरू हो जाएंगी। That is called as a noise, कि आपका जो ईयर है वो और भी साउंड कैप्चर करता है ना, वैसा वायर के साथ भी होता है। उसके अंदर से जो ट्रैवल हो रहा है ठीक है, बट वो आजू बाजू के भी इलेक्ट्रिकल सिग्नल को भी वो कैप्चर कर सकता है। नेक्स्ट पॉइंट है repeaters are used to regenerate signals. One solution to deal with the attenuation is add a repeater. देखो गाइस, रिपीटर का यूज होता है, कभी ना कभी शायद आपने रिपीटर वगैरह देखा होगा, दो वायर के बीच में लगाया जाता है और वो सिग्नल को स्ट्रॉन्ग करके आगे भेजता है। कभी आपने देखा होगा सिटी में ऐसा कुछ आपने देखा होगा, ये जो मैं पॉइंट कर रहा हूँ ना, ये डिवाइस, इसे रिपीटर बोलते हैं। देखो एक डिश का केबल आ रहा है तो उस केबल को उसने रिपीटर के साथ जोड़ा है, सिग्नल स्ट्रॉन्ग करके वो आगे वगैरह ये भेजता है। कभी ना कभी आपने ऐसे चीज़ें वगैरह ऑब्जर्व की होंगे डे टू डे लाइफ में, इसी को बोलते हैं रिपीटर। और एटेन्यूएशन को बचने का एक हमारा वन ऑफ द तरीका है। बढ़ते हैं हमारे लास्ट फैक्टर की तरफ गए, और फैक्टर का नाम है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंटरफेरेंस। इसको शॉर्टकट में ईएमआई बोलते हैं। देखो फर्स्ट पॉइंट क्या है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंटरफेरेंस यानी शॉर्टकट में EMI consist of outside electronic noise that distorts the signal in the medium. थोड़ी देर पहले हमने डिस्कस किया है वायर में से signal, electronic signal guys travel होते रहते हैं, ट्रांसमिट होते रहते हैं, बट ज़रूरी नहीं है कि वही ट्रैवल हो गाइस। वायर के साइड में बहुत सारे वायर वगैरह हो सकते हैं और वहां से भी डेटा ट्रांसमिट हो सकता है। तो समटाइम्स क्या होती है, जो हमारी एक्चुअल जो वायर है वो आजू बाजू के वायर का डेटा भी कैच करती है और उसे भी ट्रांसमिट करने लगती है, उसी को बोलते हैं गाइस नॉइस। जैसे देखो अभी आप ये वीडियो देख रहे हैं, मेरी आवाज आपकी तरफ पहुंच रही है, बट अगर आजू बाजू कुछ और नॉइज हो तो, आजू बाजू से कुछ और आवाज आपके ईयर के थ्रू आपके ब्रेन तक पहुंचे तो गाइस आप डिस्ट्रॉर्ट हो जाओगे ना, उसी को बोलते हैं नॉइज, है ना। नॉइज मेरे ख्याल से आपको कंसेप्ट वगैरह समझ गया होगा कि जो चीज ट्रैवल होनी चाहिए उसके अलावा जो एक्स्ट्रा चीज ट्रैवल होती है किसी मीडियम से, उसी को बोलते हैं नॉइज। तो उस फैक्टर को बोलते हैं गाइस इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंटरफेरेंस। उससे इम्यून रहना चाहिए हमारा वायर, या कम से कम नॉइज वहां तक पहुंचनी चाहिए। That's it guys. देखो इसके एग्जाम्पल वगैरह, Cross talk is a special kind of interference caused by the adjacent wire, है ना। दो आजू बाजू वायर है, उससे ट्रैवल हो रहा है डेटा वगैरह, या कभी कभी गाइस हमारी वो फोन लाइन भी होती है ना, वहां पे भी क्रॉस टॉक वगैरह होता है। एक वायर का डेटा दूसरा वायर कैच वगैरह कर सकता है। Cross talk occurs when the signals from one wire is pick up by the another wire, जैसे हम बात कर रहे थे। This can be experience while talking on phone. ऐसा कभी आपके साथ भी हुआ होगा, हम बात कर रहे हैं और किसी तीसरे पर्सन की ही आवाज़ सुनाई दे लगती है बीच में गाइस, उसी को बोलते हैं क्रॉस टॉक, है ना। एक फोन से दूसरे फोन में आवाज जा रही है तो किसी ना किसी मीडियम का यूज ही हुआ होगा ना, वायरलेस टेक्नोलॉजी का यूज हुआ होगा। बट गाइस वहां पे भी क्रॉस टॉक हो सकता है, वो मीडियम किसी और फ्रीक्वेंसी को कैच करके ट्रांसमिट करने लग सकता है। In computer network, large number of cables are located close together, therefore crosstalk is a significant problem in the network. Okay, तो ये गाइस ऐसा हमेशा कंप्यूटर के साथ भी हो सकता है, तो उसे बचने के तरीके भी होते हैं और वही हमें आगे आगे स्टडी करने हैं। I hope so guys आपको ये छह के छह पॉइंट समझ गए होंगे। फोर मार्क के लिए क्वेश्चन आता है गाइज, कभी-कभी तीन मार्क के लिए आ सकता है, कभी-कभी ये फैक्टर के नाम दिए रहते हैं और आपको उसे एक्सप्लेन करना आना चाहिए। सो गाइज आज की क्लास के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए good bye, thank you guys.